हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग चैप्टर पढ़े Inverse Trigonometric Function और चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं, प्रॉपर्टी नंबर प्रॉपर्टी नंबर एट। चलिए देखते हैं इसमें पहला फॉर्मूला। फर्स्ट फॉर्मूला हो जाएगा आपका cos inverse x plus cos inverse y। इसका देखिए, इसके दो वैल्यूज हो सकते हैं, cos inverse x plus cos inverse y के लिए दो फॉर्मूला हम लिख सकते हैं। पहला हो जाएगा आपका cos inverse x y minus root under one minus x square into root under one minus y square. इसके लिए कंडीशन है कि if x जो होगा माइनस वन से ग्रेटर और इक्वल होगा और y जो होगा लेस देन और इक्वल टू वन होगा, ठीक है। अच्छा, एंड एंड दोनों का सम, x और y का सम ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा, तो उस कंडीशन में cos inverse x plus cos inverse y का यह फॉर्मूला हो जाएगा। इसका एक और फॉर्मूला हो सकता है two pi minus cos inverse x y minus का root under one minus x square into में root under one minus y square. यह कब होता है? तो if minus one से ग्रेटर और इक्वल टू हो x, ठीक है, y जो हो लेस देन और इक्वल टू हो one and and x plus y जो हो लेस देन और इक्वल टू जीरो हो, ठीक है। चलिए दूसरा हमारा क्या होता है, दूसरा हो जाएगा आपका कॉस इनवर्स एक्स माइनस का कॉस इनवर्स वाई का, कॉस इनवर्स वाई का क्या हो जाएगा इसका, इसी तरह से हम लोग यहाँ लिख सकते हैं cos inverse x y plus आ जाएगा, देखो यहाँ माइनस था, अब यहाँ प्लस लेंगे, यहाँ देखो प्लस था तो यहाँ माइनस लिया है, cos inverse x y plus में root under one minus x square into में root under one minus y square. इसके लिए क्या कंडीशन है कि if minus one से ग्रेटर है आपका x और इक्वल टू है, ठीक है, और y जो है लेस देन और इक्वल टू वन है and x is less than और इक्वल टू y। इसका एक और फॉर्मूला हो जाएगा माइनस का cos inverse cos inverse x y plus root under one minus y square root under one minus x square और इंटू में root under one minus y square. इसके लिए भी कंडीशन है कि if x जो होगा जीरो से ग्रेटर होगा बट लेस देन और इक्वल टू वन होगा। अच्छा, उसी तरह से y की बात करें तो माइनस वन से ग्रेटर होगा y और इक्वल होगा बट लेस देन और इक्वल टू जीरो होगा and x is greater than और इक्वल टू वाई, तो इस कंडीशन में ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा। तो चलिए इन दोनों में से कोई भी प्रूफ करेंगे ना तो दूसरा वाला प्रूफ आसानी से हो जाएगा। तो मैं पहले वाले को ही प्रूफ करके आपको दिखा देता हूँ। चलिए, तो बाकी जैसे हमने प्रॉपर्टीज को प्रूफ किया है इसको भी उसी तरह से प्रूफ करेंगे। चलिए इसका प्रूफ देखते हैं।
ठीक है, चलिए इसका प्रूफ देखिए। मैं यहाँ पे बाकी जैसे प्रॉपर्टी में कर रहा था उसी तरह से let cos inverse x equal to में a और cos inverse y equal to में b ले लेता हूँ। तो तब यहाँ देख सकते हैं, लिखेंगे then, then यहाँ से इधर ले जाएंगे तो x equal to में क्या हो जाएगा cos a और y equal to में क्या आ जाएगा cos b। And देखिए ये आपका Inverse Trigonometric Function है तो आपको cos के लिए पता ही है ये जीरो टू पाई में ही a और b दोनों लाई करेंगे, तो लिखेंगे कि a b belongs to zero to pi. ऐसा क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं ना ये Inverse Trigonometric Function है, तो इन्वर्टिबल फंक्शन होने के लिए ए और बी से जीरो टू पाई पे ही ना बिलोंग करेंगे कॉस के लिए, इतना तो पता है। चलिए अच्छा, अगर मैं साइन ए की बात करूं तो साइन ए के लिए क्या हो जाएगा root under one minus cos square A, तो यहाँ कॉस ए की जगह पे एक्स है तो ये आ जाएगा। और वाई के सॉरी साइन बी की अगर वैल्यू की बात करूँ, साइन बी की वैल्यू की बात करूँ तो यहाँ root under one minus cos square B हो जाएगा, तो यहाँ वाई है तो वाई स्क्वायर आ जाएगा, यही ना होगा। अच्छा यहाँ पे देखो, यहाँ एक्चुअल में रूट लग रहा था, पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ आपका ए और बी दोनों बिलोंग कर रहा है जीरो टू पाई, तो जीरो टू पाई के बीच यानी कि ये फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट की बात हो गई, और फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं कि sine A sine B is greater than और इक्वल टू जीरो, है ना, for for a b belongs to zero to pi. ये हम लोग जानते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसलिए ये पॉजिटिव होंगे, माइनस यहाँ पे नहीं ले सकते, सिर्फ पॉजिटिव ही लेंगे। चलिए अच्छा, हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े हैं cos A plus cos B का, कॉस ए कॉस बी, ठीक है, minus sine A sine B. तो यहाँ से cos A plus B equal to में हम लोग लिख सकते हैं, इन सब का वैल्यू रख दूं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखो, तो x यहाँ पर आ जाएगा आपका y, फिर आपका यहाँ माइनस है तो माइनस, फिर यहाँ root under one minus x square और फिर इंटू में root under one minus y square. मैंने वैल्यूज को रख दिया, क्लियर है। अच्छा उसी तरह से अगर मैं दूसरा वाला जो प्रॉपर्टी प्रूव करूंगा है ना, इसी का सेकंड वाला part cos inverse x minus cos inverse y, तो वहां पर मैं कौन सा फॉर्मूला लेना होगा, cos a minus b का। इसका हम लोग फॉर्मूला जानते हैं cos a cos b plus में साइन ए साइन बी, ये होता है। तो यहाँ पे आप रखोगे ना तो हो जाएगा cos A minus B equal to में ये x ये y और प्लस है root under one minus x square into root under one minus y square. तो सेकेंड वाले को प्रूव करने में इसका जो सेकेंड वाला हिस्सा था इसका यूज करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं कि इसमें हम लोग दो फॉर्मूले देख रहे हैं, इसके दो फॉर्मूले देख रहे हैं तो अलग अलग कंडीशन पे है, तो केस वन और केस टू लेकर हम लोग इसे प्रूव करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं केस फर्स्ट, केस फर्स्ट लेकर देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं केस फर्स्ट वेन क्या था जी, माइनस वन से ग्रेटर और इक्वल टू था एक्स, वाई था जो था लेस देन और इक्वल टू वन था, एंड एक्स प्लस वाई जो है ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है, ये ना था। अच्छा यहाँ पे देखो माइनस वन से ग्रेटर है एक्स और इक्वल टू है एक्स, और वाई जो है लेस देन और इक्वल टू वन है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि ए और बी जो होगा जीरो टू पाई में बिलोंग करेगा, ए भी जीरो टू पाई में और बी भी जीरो टू पाई में, ठीक है, ए भी जीरो टू पाई में, या फिर हम ऐसे लिख सकते हैं कि ए जो होगा जीरो के जीरो के इक्वल होगा या जीरो से ग्रेटर होगा बट लेस देन और इक्वल टू पाई होगा। उसी तरह से लिख सकते हैं कि बी जो होगा जीरो से ग्रेटर होगा और इक्वल टू इक्वल टू जीरो होगा बट लेस देन और इक्वल टू पाई होगा, ऐसे लिख सकते हैं ना इसे। अच्छा इन दोनों को ऐड करोगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से हम लिख सकते हैं कि जीरो टू जी जीरो टू क्या हो जाएगा, टू पाई हो जाएगा ना, ए प्लस बी बिलोंग करेगा, चलिए ये ना हो जाएगा आपका, इसका मीनिंग यही हो गया। चलिए अब देखो, यानी इसका मतलब यह हुआ कि a plus b first quadrant में भी हो सकता है, सेकंड में भी हो सकता है, थर्ड में भी हो सकता है और फोर्थ में भी हो सकता है। जीरो टू टू पाई यानी कि टोटल यहाँ से यहाँ तक हो गया, है कि नहीं बात समझे ना। यहाँ पे लिख सकते हैं कि यहाँ पे इसका मीनिंग यही ना हुआ कि therefore a plus b lies either either first, second, third और फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। यहाँ से हमें ये पता चल रहा है। अच्छा अब इसके बाद देखो हम लोग देख रहे हैं कि ऊपर हमारे पास एक कंडीशन दिया था कि ए एक्स प्लस वाई जो है ना ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है, तो x के जगह आपका क्या था कॉस ए और y की जगह कॉस बी, तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि cos A plus cos B is greater than और इक्वल टू जीरो, बिल्कुल हो जाएगा। अब देखिए इस कॉस बी को भेज दो इधर या कॉस ए को भी भेज सकते हैं, cos A is less is greater than equal to minus का कॉस बी, ये हो जाएगा। यहाँ माइनस का कॉस बी आ गया तो हम लिख सकते हैं कि cos A is greater than equal to cos, इसे पाई माइनस बी नहीं लिख सकते हैं, पाई माइनस बी, आप पढ़े हो ना फॉर्मूला कि कॉस पाई माइनस थीटा जो होता है माइनस का कॉस थीटा होता है, तो ये इस तरह से दिया तो इसको ऐसे नहीं लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, देख रहे हैं ना। चलिए अब इसके बाद देखिए, यहाँ से कॉस कॉस हटा देंगे तो हमारा ए इज ग्रेट, देखो अगर यहाँ पे अगर हम लोग ए की बात करें तो यहाँ देखो वो जीरो टू पाई के बीच डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगा, उसी तरह से बी भी आपका जीरो टू पाई में डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं, हम लोग ऐसे जानते हैं कि जो आपका कॉस होता है ना, कॉस, अगर मैं यहाँ लिखता हूँ कॉस थीटा, तो कॉस थीटा इज डिक्रीजिंग, ठीक है, ये आपका डिक्रीजिंग होता है ऑन जीरो टू पाई। आप जीरो टू पाई में देखते हो ना, वह डिक्रीजिंग होता है, ठीक है। आप देखे होगे ना उसके ग्राफ में भी देखे होगे, यहाँ पे कॉस के ग्राफ की बात करें तो ये ऐसे आता है, यहाँ पाई बाई टू होता है, यहाँ आपका पाई होगा, यहाँ आपका जीरो होगा। तो देखो तो ये डिक्रीजिंग हो रहा है कि नहीं, cos theta decreasing on zero to pi, zero to pi में क्या होता है, ये डिक्रीजिंग होता है, तो इसलिए इनइक्वालिटी का सिंबल जो हो जाएगा रिवर्स हो जाएगा। जब ये कॉस कॉस हटाएंगे तो इनइक्वालिटी का सिंबल रिवर्स करेंगे क्योंकि वो डिक्रीजिंग हो जाता है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका पाई माइनस बी, तो यहाँ से इधर इसे लाएंगे तो a plus b is less than equal to क्या हो जाएगा पाई, ए प्लस बी क्या होगा लेस देन और इक्वल टू क्या हो जाएगा पाई। तो इसका मीनिंग यह हुआ, यहाँ इसका मीनिंग यह हुआ कि यहाँ पर a plus b less than और इक्वल टू पाई है, यानी कि ये फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में ही लाई करेगा, फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में ही लाई करेगा। तो इससे और इससे कंक्लूजन क्या निकलता है, देयरफॉर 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 अगर आप इसे कोई इक्वेशन मान लेते हैं, मान लो आप इसे फर्स्ट मान लेते हैं और इसे सेकंड मान लेते हैं, तो यहाँ लिख सकते थे कि आपका जीरो टू पाई के बीच ही ए प्लस बी लाई करेगा। ये कैसे हुआ, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ जीरो टू टू पाई हो जा रहा है और यहाँ आपका टू पाई तक ही जा रहा है, तो दोनों से यही ना कंक्लूजन निकल रहा है, ये आपका ए प्लस बी जो होगा जीरो टू पाई में ही आपका बिलोंग करेगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो अब हम यहाँ लिख सकते हैं कि कॉस, हम लोग ऊपर देखे थे ना, cos A plus B equal to में क्या था, x y minus root under one minus x square into में root under one minus y square, यही ना हमने ऊपर निकाले थे। तो ये कॉस को उधर ले जाएंगे तो कॉस इनवर्स हो जाएगा, कॉस इनवर्स हो जाएगा, और यहाँ a plus b zero to pi में ही लाई कर रहा है, तो ये आपका इन्वर्टिबल फंक्शन हुआ ना, तो इसीलिए मैं इधर इनवर्स में भेज सकता हूँ Cos inverse x y minus root under one minus x square और इंटू में root under one minus y square. ठीक है, ऐसा मैं क्यों लिख पा रहा हूँ, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि a प्लस बी जो है ना वह जीरो टू पाई के बीच लाई कर रहा है, तो जीरो टू पाई के बीच आपका कॉस इन्वर्टिबल फंक्शन होता है ना, इसलिए कॉस इधर आके कॉस का इन्वर्स हो गया। अब यहाँ से कॉस ए और अगर मैं ए और बी के वैल्यू की बात करें तो यहाँ ए का वैल्यू हमने ऊपर लिखा था, याद है, कॉस इनवर्स एक्स और इसे कॉस इनवर्स वाई और इक्वल टू में हो जाएगा cos inverse x y into root under one minus x square into में root under one minus y square. और इसके लिए कंडीशन था कि इफ माइनस वन से ग्रेटर हो और इक्वल टू है एक्स, वाई वाई जो है आपका लेस देन और इक्वल टू वन था, ठीक है, और x प्लस वाई जो था ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो था, यही ना था। तो इस कंडीशन में ये आपका फॉर्मूला प्रूफ हो गया। चलते हैं अगले केस की तरफ। चलिए अगला देखते हैं हम लोग, केस सेकंड था जो, केस सेकंड, उसमें कंडीशन था कि माइनस वन से ग्रेटर है, यहाँ पे लिख सकता हूँ कि when minus one से माइनस वन से ग्रेटर है आपका x और y जो है लेस देन और इक्वल टू वन है and x plus y is less than और इक्वल टू जीरो दिया है इस कंडीशन में। तो यहाँ देख रहे हैं कि माइनस वन से ग्रेटर है आपका x, माइनस वन से ग्रेटर है आपका x और इक्वल है, और y जो है लेस देन और इक्वल टू वन है। तो अगर मैं a और b की बात करूँ तो a और b हम लोग बिलोंग करेंगे कहाँ, जीरो टू पाई में, जीरो टू पाई में ही बिलोंग करेगा। या फिर हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं और में कि आपका जीरो के इक्वल होगा आपका a और जीरो से ग्रेटर होगा, और यहाँ पर पाई के इक्वल और पाई से लेस देन होगा, यानी कि जीरो टू पाई में। और एंड b की बात करेंगे तो b के लिए भी वही सेम कंडीशन ये ना होगा। चलिए अब इन दोनों को आप ऐड करोगे तो यहाँ से क्या निकलेगा हमें कि आपका जीरो के इक्वल होगा और ग्रेटर होगा आपका a प्लस बी और लेस देन और इक्वल टू होगा आपका टू पाई के, यानी कि ये जीरो टू टू पाई में a प्लस बी बिलोंग करेगा। तो वही यहाँ बात अगर zero to four two pi, यानी कि यहाँ से यहाँ तो कोई भी कंडीशन हो सकता है ना जी, है ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ कोई भी क्वाड्रेंट आपकी बात कर सकते हो। अब देखिए एक और चीज हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है एंड यहाँ हमें दिया हुआ है कि x प्लस वाई जो है ना लेस देन और इक्वल टू जीरो है। तो x और y के वैल्यू की बात करें तो इसका ऊपर आपका cos a था, इसका cos b था, हमने शुरू में ही देखा था। चलिए अब इसको उधर रहते हैं तो cos a इक्वल टू में cos a is less than और इक्वल टू माइनस का cos b हो जाएगा। तो सेम वही हम काम करेंगे, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि cos पाई माइनस का b क्योंकि हम लोग पढ़े हुए हैं कि कॉस पाई माइनस थीटा जो होता है माइनस का कॉस थीटा होता है। तो देखो ये इस फॉर्म में दिया हुआ है तो इसको ऐसे नहीं चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अब इसके बाद देखिए हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग ये जानते हैं कि आप यहाँ जान लो ये जीरो है, ये पाई बाई टू है, ये पाई है, तो आपको याद होना चाहिए इसका ग्राफ मैंने इस तरह से बताया था कॉस के लिए। तो यहाँ देख रहे हैं ये डिक्रीजिंग होता है cos theta zero to pi में, तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं कि आपका जो कॉस थीटा होता है, cos theta is decreasing decreasing on zero to pi, zero to pi में ये आपका डिक्रीजिंग होता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, तो ये इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। और ए इक्वल टू में पाई माइनस बी, ये इधर आएगा तो ए प्लस बी क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू पाई हो जाएगा, ठीक है। तो पाई से ग्रेटर और पाई के इक्वल, और यहाँ देख रहे हैं A plus B zero to two pi, तो इन दोनों से हमें क्या पता चल रहा है, देयरफॉर हम लिख सकते हैं कि अगर ए प्लस बी की बात करेंगे तो ए प्लस बी पाई से टू पाई के बीच बिलोंग करेगा। इन दोनों में यही ना कॉमन पार्ट दिख रहा है, जीरो टू टू पाई, ठीक है, यानी कि थर्ड फोर्थ क्वाड्रेंट में चले गए। अब देखिए इसके बाद चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे multiply by multiply by multiply by minus one, तो यहाँ माइनस पाई हो जाएगा। इनइक्वालिटी का साइन बदल जाता है ना, आपको पता ही है, चेंज हो जाता है माइनस से मल्टीप्लाई करने पे, ठीक है। अब देखिए अब इसमें हम लोग ऐड कर देते हैं टू पाई, एडिंग टू पाई, ठीक है। तो टू पाई इसमें ऐड करोगे तो ये minus pi plus two pi, इधर two pi minus pi plus sorry A plus B is greater equal to minus two pi plus two pi. तो यहाँ आ जाएगा आपका पाई, पाई ग्रेटर है और इक्वल टू है two pi minus A plus B से, ठीक है। और ये ये जो है आपका ग्रेटर है और इक्वल टू है जीरो से, ठीक है। तो इसे हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं नहीं, जीरो इधर लेते हैं, जीरो से ग्रेटर है आपका two pi minus A plus B और इससे ग्रेटर है आपका पाई और इक्वल टू है, ठीक है। तो हमने ऐसे चेंज कर दिया। तो हमने जीरो टू पाई इसलिए लिया क्योंकि जीरो टू पाई में ये इसका कॉस वैल्यू जो होगा वो आपका इनवर्स फंक्शन होगा। इसका अगर कॉस में वैल्यू देंगे तो इनवर्स इन्वर्टिबल फंक्शन होगा। इन्वर्टिबल फंक्शन इसे दिखाने के लिए हम लोग यहाँ जीरो टू पाई लाए हैं, ठीक है। अच्छा, हम लोग ऊपर देख रहे थे कि कॉस ए प्लस बी का क्या था, तो कॉस ए प्लस बी क्या था आपका x y minus root under one minus x square into में root under one minus y square, यही ना था जी। तो अब देखो यहाँ पर कॉस ए प्लस बी के जगह पे हम लिख सकते हैं कि नहीं, cos टू पाई माइनस का ए प्लस बी, ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमें पता है, यहाँ पे मैं फॉर्मूला भी लिख सकता हूँ कि cos two pi minus theta जो होता है ना, कॉस थीटा के इक्वल होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है, तो ये अगर इसे थीटा लें तो इसे हम लोग कॉस थीटा की जगह cos two pi minus theta नहीं ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। इधर एक्स वाई माइनस का root under one minus x square और इंटू में root under one minus y square है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखो, यहाँ पे यह आपका इन्वर्टिबल फंक्शन हो गया, क्योंकि देख लो ये एंगल यहाँ पे देखो जीरो टू पाई के बीच बिलोंग कर रहा है, तो ये आपका इन्वर्टिबल फंक्शन है, तो इसको उधर नहीं ले जा सकते हैं। इधर हो जाएगा टू पाई माइनस का a plus b equal to में cos inverse x y minus root under one minus x square into root under one minus y square. यहाँ पे मैं लिख दूंगा, यहाँ पे मैं लिख दूंगा ऊपर वाले कंडीशन से, ऊपर जो हमने ये लाया है उसी से, यहाँ मैं नीचे लिख देता हूँ कि आपका zero to two pi minus a plus b है ना, जीरो से ग्रेटर है आपका two pi minus a plus b और इक्वल है, but less than और इक्वल टू है कितना, पाई के। तो ये आपका इन्वर्टिबल फंक्शन हो जाएगा ना, ये कॉस वाला ये इन्वर्टिबल फंक्शन है, तो ये कॉस इधर आ जाएगा, इन्वर्स लग जाएगा। एक काम करते हैं, अब इसको उधर लेते हैं और इसको इधर लेते हैं, तो इधर हो जाएगा two pi minus cos inverse x y और minus root under one minus x square into में root under one minus y square, ठीक है। और इक्वल टू में इधर क्या होगा, ये आके इधर ए प्लस बी, ए और बी का वैल्यू रख दोगे तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ से, तो हम लिख सकते हैं कि cos inverse x plus cos inverse y equal to में two pi minus cos inverse cos inverse x y minus root under one minus x square और इंटू में root under one minus y square, ठीक है। और इसके लिए क्या कंडीशन था कि इफ माइनस वन से ग्रेटर है आपका एक्स और इक्वल टू एक्स, वाई जो है लेस देन और इक्वल टू वन है, एंड एक्स प्लस वाई जो है, एक्स प्लस वाई वह ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है। ये हम लोग देखे थे, नहीं लेस देन और इक्वल टू जीरो है ना जी, लेस देन इक्वल टू जीरो है, ये ना देखे थे हम लोग, यही कंडीशन था, तो ये हमने प्रूव करके दिखा दिया। तो अगला भी आप देख रहे हो ना, इसका ये जो ये भी हिस्सा है, बस सेम वही काम करते हुए चलेंगे। आप देख लो मैंने क्या किया है, यहाँ कॉस इनवर्स देखो यार सेकेंड वाला जो बताया है इसको लेके चलेंगे, और बाकी उसके जो मैंने दो केसेस बताए थे उसको लेके चलेंगे, प्रूफ हो जाएगा इसी तरह। बहुत ही सिंपल है और इतना डीपली जानने की जरूरत भी नहीं है आपको, लेकिन अगर अच्छे से ये पढ़ोगे तो अच्छा रहेगा भाई, अच्छे से समझ पाओगे। तो अब इस वीडियो को यहीं पे मैं एंड कर दे रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अगले एक्सरसाइज में चलेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। फर्स्ट है आपका पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा, पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा। दूसरा है आपका भारती भवन RAVIKANT SIR, Bharti Bhavan RAVIKANT SIR, RAVIKANT SIR. और तीसरा चैनल है RAVIKANT SIR के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot RAVIKANT sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।